नमस्कार दोस्तों, मैं जतन सिंह और आप देख रहे हैं churujhalak। राजस्थान सरकार का 2023 का budget अभी आया है ताजा ताजा, और आ-, आप हैं यकीन नहीं करेंगे कि कोई सूबे का मुख्यमंत्री है वो budget पढ़ रहा है, 8 मिनट तक budget पढ़ता रहता है पिछले साल का। फिर एक मंत्री उठते हैं, अफसर इशारा करते हैं, कान में जाके कहते हैं कि आप पिछले साल का पढ़ रहे हैं। ऐसा हो सकता है क्या? आप यकीन कर सकते क्या? शायद नहीं। और ऐसा राजस्थान में हुआ है। आज हमारे साथ मौजूद हैं हरजीत जी सुंदरिया, ये फाइट फॉर राइट के अध्यक्ष हैं। इनसे मुलाकात करेंगे कि राजगढ़ क्षेत्र को और सिद्धमुख को इस budget में क्या मिला और यहाँ के किसानों को, यहाँ की जनता को क्या मिलना चाहिए था, क्या मांग थी, उसके अनुरूप कुछ मिला या नहीं मिला। तो सबसे पहले हरदीप जी, हमारे जो churujhalak है उस पर बहुत बहुत स्वागत है। हरदीप जी, यहाँ के जो आम जनता है, किसान हैं, कर्मचारी हैं, उन्होंने क्या ये budget के बारे में सोचा होगा कि हमें क्या मिलने वाला है और उनको क्या मिला? सिद्धमुख के बारे में थोड़ा बताइए कि सिद्धमुख की जनता को क्या मिला है।
देखिए पत्रकार महोदय, अब की बार ये जो budget था सरकार का, आखिरी budget था, और सिद्धमुख क्षेत्र की जनता को तो बहुत बड़ी उम्मीद थी, क्योंकि यहाँ की जो हमारी विधायिका है वो कांग्रेस पार्टी की विधायिका है, पार्टी की सरकार है और मंत्री का दर्जा भी उसके पास है। तो सबसे बड़ी मांग तो थी वर्षों से चली आ रही सिद्धमुख नहर की। इस budget में एक पैसा भी सिद्धमुख नहर का नाम का नहीं मिला, जो कि बहुत बड़ा दुर्भाग्य की बात है। इसी प्रकार सिद्धमुख क्षेत्र के अंदर काफी गांव में आपनी योजना के तहत पीने का पानी आता है और आपनी योजना बिल्कुल ही खत्म होने के कगार पर पहुंच चुकी है, उसके लिए भी एक पैसा इस budget में नहीं दिया।
एक यहाँ का बड़ा मुद्दा है सड़क का। आपने पानी की बात कही, वो भी बहुत बड़ा मुद्दा है। क्षेत्र में पानी चाहिए लेकिन मिला नहीं अभी तक। हर गांव इसी हालात में जी रहे हैं कि पीने का पानी उनके लिए मुहैया नहीं कर पाती है सरकार। वो बेचारे टैंकरों में पानी लाने के लिए मजबूर है बाहर से 1800 से 2000 रुपए देने को। यहाँ का एक मेन मुद्दा है सड़क का, जो राजगढ़ से भादरा की सड़क थी, अभी सरकार ने उसे अपने budget में 34.5 किलोमीटर का कर दिया है राजगढ़ से सिद्धमुख तक का। उस पर क्या कहना है आपका?
मेरा उस पर यह कहना है कि सिद्धमुख से जो भादरा रोड जाना था वो एनएचआई के तहत बनना था फोर लाइन, उसको सरकार ने तोड़कर और ये बना दिया कि हमें कैसे न किस प्रकार से इसको राजगढ़ से सिद्धमुख तक सिर्फ इसमें कारी लगाने का काम करेंगे और नया रोड नहीं बनाएंगे।
हम्म।
इसलिए सिद्धमुख का budget से ही नाम हटा दिया गया है। सिद्धमुख में विकास नाम की कोई काम नहीं करना चाह रही है सरकार। अब जैसे हम पिछले 10 साल से ऐसे गुजर रहे हैं कि रोड टूटा पड़ा है, तो आने वाले समय में जो उम्मीद थी कि सिर्फ राजगढ़ से लेकर भादरा तक फोर लाइन रोड बन जाएगा, तो वो सपना जनता का टूट गया है।
हम्म। एक बड़ी घोषणा की है सरकार ने चिरंजीवी योजना को लगाया, 25 लाख तक की राशि बढ़ा दी गई है उसमें।
तो एक समय समय पे मांग भी उठती रहती है, सीमावर्ती क्षेत्रों में चिरंजीवी योजना है वो कितनी कामयाब है, क्योंकि हम है वो हरियाणा के बिल्कुल टच में है, जयपुर हमसे ढाई सौ से 270 किलोमीटर पड़ता है, हमारा लगाव है हरियाणा से है। इसमें कौन सी कौन सी परेशानी आती है चिरंजीवी योजना में लोगों को?
चिरंजीव योजना में जो हॉस्पिटल यहाँ पैनल पे है, हमारे क्षेत्र के अंदर सिद्धमुख जो क्षेत्र है उसमें कोई नजदीकी ऐसा हॉस्पिटल है ही नहीं कि जिसमें बढ़िया इलाज मिल सके। हमारे नजदीक यहाँ हिसार हरियाणा के जो हॉस्पिटल हैं वो नजदीक पड़ते हैं, इसलिए हमने तो पूर्व विधायक मनोज नांगली के मार्फत मुख्यमंत्री को ज्ञापन भी भिजवाया था कि यहाँ बॉर्डर पे लगते अकेले हमारे सिद्धमुख की ये समस्या नहीं है, पूरी राजस्थान की है। जो हरियाणा के जो भी बढ़िया हॉस्पिटल है उनको इस पैनल में शामिल कर लिया जाए तो तुरंत इलाज मिल जाएगा। क्योंकि यदि यहाँ कोई एक्सीडेंट हो जाता है, कोई गंभीर बीमारी से अचानक बीमार हो जाता है, तो जयपुर जाने या बीकानेर जाने तक तो वो रास्ते में दम तोड़ देता है। इसलिए इस संबंध में भी राज्य सरकार ने कोई कदम नहीं उठाया और उन हॉस्पिटलों को अपने पैनल में शामिल नहीं किया।
ये budget है, ये चुनावी स्तर का budget है, लोग इसको चुनाव से जोड़ के देख रहे हैं क्योंकि 2023 विधानसभा चुनाव नजदीक है, ज्यादा दूर नहीं है। क्या क्या और यहाँ पर इस जनता को चाहिए था सिद्धमुख में, और क्या चाहिए था कि इस budget में घोषणा होती सरकार के द्वारा, मंत्री मुख्यमंत्री जी हैं उनके द्वारा?
सबसे पहले तो सिद्धमुख की जनता को नहर चाहिए थी कि नहर के लिए budget देते, नहर का ही कुछ आस बन जाती, निर्माण बन हो जाता नहर का।
हम्म,
दूसरी बात, अब पिछले करीब काफी दिनों से राजगढ़ एसडीएम का आपने ऑफिस देखा होगा, सामने गेट बंद है।
हम्म, देखा है, देखा।
सिद्धमुख और राजगढ़ तहसील की किसान सुनील कामरेड के नेतृत्व में लगातार रात दिन धरना दे रहे हैं। तो किसानों के बीमे के लिए भी सरकार ने कुछ भी ऐसा प्रावधान नहीं किया budget में कि किस प्रकार से किसानों को नुकसान होगा, जो प्रीमियम काट रहे हैं बीमा कंपनियां को तुरंत हम उनको बीमा देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं किया सरकार ने। तो सरकार नाम से तो मैं कह रहा हूं कि जो उम्मीद थी वो लगभग सारी खत्म हो गई। अब हम कांग्रेसी नहीं है, बसपा पार्टी से हैं, इसलिए अगर मेरी कृष्णा पूनिया माने तो मैं कहता हूं कि जब ये चर्चा चले budget पर, उसी दिन विधानसभा में धरने पर बैठ जाए वो, और विधानसभा से बाहर जब तक जीवित रहे बाहर ना निकले, सिद्धमुख नहर आ जाएगी, किसानों को बीमा मिल जाएगा।
हम्म। लेकिन जो विधायिका जी हैं अपनी कृष्णा पूनिया जी, उन्होंने तो अपने फेसबुक और ट्विटर हैंडल से जो यहाँ पर आपने सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र को उप जिला अस्पताल में क्रमोन्नत किया गया है। दूसरी बात है राजगढ़ और सिद्धमुख, क्योंकि उनका दायरा यही है, वो सड़क बन रही है उनके हिसाब से। तो
सिद्धमुख के अंदर उप स्वास्थ्य केंद्र और राजगढ़ के अंदर उप स्वास्थ्य केंद्र की बात कर रहे हैं, तो राजगढ़ के अंदर जो स्वास्थ्य विभाग की जमीन थी उसको तो सारी उसने छीन ली, खेल स्टेडियम बनवा दिया वहां पे, उप स्वास्थ्य केंद्र कैसे बनेगा?
वो राजगढ़
इसीलिए तो हम लड़ाई लड़ रहे थे कि हमारी मेन चीज है स्वास्थ्य से जुड़ी हुई समस्या है, हमारा किसी भी हालत में वो स्वास्थ्य जो केंद्र है उसकी जमीन खेल स्टेडियम को ना दी जाए। खेल स्टेडियम खेमाना रोड पे बन जाता, वहां पे नगर पालिका ने पहले ही चिन्हित कर रखी थी जमीन को, वहां पे भूमाफियाओं ने कब्जा कर लिया। लेकिन मेरे को उम्मीद नहीं है कि सिद्धमुख नहर के लिए और किसानों के बीमे के लिए कृष्णा पूनिया विधानसभा में धरने पर बैठ जाएगी, नहीं बैठेगी। बैठना चाहिए उसको, लेकिन जनता उसको घर जरूर बिठा देगी अगली बार, ये जरूर है।
इस बजट इस बजट में है किसानों के बारे में थोड़ा सोचा गया है। जो खेती करने वाले किसान हैं उनको 2000 यूनिट तक फ्री दी जाएगी बिजली, घरेलू है उनको 100 यूनिट तक फ्री दी जाएगी। इसमें आप क्या देखते हैं?
नहीं तो हमारे सिद्धमुख क्षेत्र के अंदर तो बिजली फ्री की हमें जरूरत नहीं है, पानी खारा है तो ट्यूबवेल यहाँ पे है ही नहीं, हम बिजली का करेंगे क्या? जो घरेलू कनेक्शन है उसमें जो चल रहा है तो घरेलू तो लोग अपना बिल भर रहे हैं, ट्यूबवेल की जो बिजली की बात आ रही है वो तो सिद्धमुख क्षेत्र में बिल्कुल भी नहीं है।
इनका साफ साफ कहना है कि 18 जनवरी से हैं वो किसान एसडीएम कार्यालय के बाहर हैं, वो धरने पर बैठे हुए राजगढ़ में अब भी बैठे हुए हैं। बजट से उनको ये उम्मीद थी कि बजट आएगा 2023 का और हो सकता है उनको कहीं ना कहीं फायदा हो, कहीं ना कहीं उनकी उनकी आवाज है वो विधानसभा तक यहाँ की विधायक हैं वो पहुंचाएं। लेकिन वैसे जो कि तो स्थिति बनी हुई है, किसान वैसे ही बैठे हुए हैं आज भी, लगभग एक महीना होने को है, किसान आज भी बैठे हुए हैं, वो उम्मीदों पे उनके पानी फिरा है। और कौन सी कौन सी समस्याएं थी जिन पे यहाँ की विधायिका को मुख्यमंत्री तक बातें पहुंचानी थी और जो बजट में आनी थी?
सबसे बड़ी समस्या है यहाँ की जो नौजवान लड़के हैं वो 50% से ज्यादा हरियाणा के अंदर शादीशुदा है और वहां की बेटियां हैं जो बहू बन के आई, उनको आरक्षण नहीं दिया जा रहा।
हाँ। हम्म।
तो हमने बार बार इस बात को उठाया, राज्य सरकार को बजट में जो अभी चल रहा था ये भी करना चाहिए था कि जो हरियाणा की, उत्तर प्रदेश की, पंजाब की, गुजरात की पड़ोसी स्टेटों से आई हुई लड़कियां यहाँ की जो बहुएं हैं, उनको नौकरियों में आरक्षण उनकी जाति के आधार पर दिया जाएगा, न कि जन्म स्थान के आधार पर। वो भी ये नहीं कर रहे। रही बात नौकरी के नाम पे, नई भर्तियां भी इनने ऐसी कुछ नहीं निकाली हैं। संविदा कर्मी भर्ती करने की बात कर रहे हैं और कह रहे हैं 9 साल बाद हम इनको पक्का करेंगे, तो 9 साल बाद तो पता नहीं सरकार किसकी आएगी।
नहीं, एक आया है ना भर्ती में तो बजट में मैंने देखा है कि 100 मेगा जॉब फेयर लगाए जाएंगे।
मेगा जो जॉब के जो मेले लगाए जाएंगे वो सारे के सारे प्राइवेट कंपनियों के होंगे, सरकार का एक भी नहीं है।
हाँ हाँ।
और इस प्रकार की भर्ती आज तक न तो कोई सरकार ने की है और नहीं होने की कभी उम्मीद है। जो सरकारी भर्ती आप ये कह रहे हो मेले लगेंगे, पीछे रीट भर्ती कराई थी ना सरकार ने, उसके ही पेपर चोरी हो गई।
हम्म।
लगता है मेले में सही योग्य आदमी भर्ती हो जाएंगे।
नहीं, चोरी की बात तो करें तो कहीं ना कहीं budget पे आपका, आपके जैसे मुख्यमंत्री पिछले साल का budget पढ़ रहे थे कल, जो आपने देखा है पिछले साल का budget पढ़ रहे थे वो, और इस पे विपक्ष ने हंगामा भी खड़ा किया इस समय। ऐसी मुख्यमंत्री से क्या गलती हो सकती है या फिर कोई साजिश है या किस प्रकार की बात?
नहीं, उसमें तो मेरा तो ये मानना है, देखो मुख्यमंत्री की इसमें गलती नहीं है, इस सरकार के अंदर अफसरशाही हावी है। अफसर है वो मुख्यमंत्री को मुख्यमंत्री नहीं मान रहे, विधायक हैं वो मुख्यमंत्री को मुख्यमंत्री नहीं मान रहे। अपने अपने क्षेत्र में जितने विधायक हैं उनने पावर ये ले रखी है कि मेरे क्षेत्र में मैं विधायक हूँ, मैं किसी एसएचओ को लगाऊंगा, मैं एसडीएम को लगाऊंगा। अधिकारी उन्हीं के कई अनुसार उन्हीं के डिजायर पर आ रहे हैं। इसलिए मुख्यमंत्री को तो बेचारे को उनने लिख के दे-, पकड़ा दिया जैसा, वो पढ़ना शुरू कर दिया। बात ये मुख्यमंत्री में आज इतनी ताकत भी नहीं है कि जिस अधिकारी ने उसको वो गलत budget दिया उसको तुरंत सस्पेंड करता, वो भी उसने नहीं किया।